Hello guys, welcome to Real Car Facts and कैसे आप सब लोग। तो गाइस करंट टाइम पे इस कार ने मार्केट में इतना ज्यादा हल्ला कर रखा है ना, एंड वो हल्ला बनता भी है यार, क्योंकि ये कार अभी करंट टाइम में सबसे ज्यादा फीचर लोडेड कार है इस सेगमेंट की। एंड इसकी इसी डिमांड की वजह से आज हम कवर कर रहे हैं इसका walk around video and thanks to Universal Hyundai जिन्होंने हमारे लिए कार अवेलेबल कराई ताकि हम इसका Walkaround Review आपके सामने ला सके। तो गाइज ये कार स्टार्ट होती है 5.99 लाख एक्स शोरूम से, जो कि इसके EX variant का प्राइस है, और जाती है 10.10 लाख एक्स शोरूम, जो कि इसके SX optional connect का प्राइस है। एंड आज जो हम वेरिएंट कवर कर रहे हैं वो है इसका XX optional connect dual tone variant. XX optional and XS optional connect में सिर्फ इतना सा डिफरेंस है कि XS optional connect में आपको डैश कैम मिल जाता है, प्लस Hyundai blue link का फीचर मिल जाता है, जो कि आपको इसके SX optional में नहीं मिलता। इसके अलावा अगर मैं कार के फ्रंट प्रोफाइल की बात करूं तो मैं पहले भी अपनी वीडियो में बता चुका हूं का कार का फ्रंट प्रोफाइल बहुत अच्छा लगता है, कार फ्रंट से बहुत ज़्यादा अच्छी लग रही है, काफ़ी रिफ्रेशिंग और फ्यूचरिस्टिक सा फ्रंट प्रोफाइल लगता है इसका। अगर और डिटेल में अगर मैं बात करूं तो आपको इसमें एच शेप के डीआरएल मिल जाएंगे एंड इसके पीछे ही आपको हैलोजन में इंडिकेटर दिए गए हैं। साथ ही साथ इस कार में आपको प्रोजेक्टर सेटअप मिलता है लाइट का, बट ये आपको हैलोजन में ही दिया गया है। एंड यहाँ पे आपको देखने को मिलेगी इसकी न्यू पैरामेट्रिक डिजाइन की ग्रिल। इसके साथ साथ जैसे आपने न्यू आई टेन में देखा होगा जो Hyundai की बैजिंग है वो बोनट पे देने लग गई है Hyundai, तो इस कार में भी आपको ये बैजिंग बोनट पे मिलेगी। इसके अलावा नीचे आपको दिखाई देगी exter की बैजिंग। एंड इस कार में जो और बढ़ा रही है ना इसकी ब्यूटी, वो बढ़ा रही है इसका जो स्किड प्लेट दी गई है। ये स्किड प्लेट फ्रंट से कार को थोड़ा बोल्ड लुक दे रही है एंड कार फ्रंट से काफी ज्यादा अच्छी लग रही है। ये तो रही बात कार के फ्रंट प्रोफाइल की। अब चलते हैं कार के साइड प्रोफाइल में, देखते हैं कार साइड से कैसी लगती है। तो गाइज अगर बात करूं साइड प्रोफाइल की तो सबसे पहले बात करते हैं कार की डायमेंशन की। कार की पूरी डायमेंशन आपको स्क्रीन में देखने को मिल जाएगी, बट बट अगर मैं इस कार को सीधे कंपेयर करूं इसके कंपटीशन टाटा पंच के साथ, तो ये कार लेंथ और विड्थ में टाटा पंच से कम है, बट वहीं इसकी हाइट और इस कार का व्हील बेस टाटा पंच से ज्यादा है। तो इस कार में आपको स्पेस तो लेग रूम की कोई कमी नहीं मिलने वाली, काफी सफिशिएंट लेग रूम आपको इस कार में मिलने वाला है, because wheel base काफी अच्छा ऑफर कर रही है ये कार। इसके अलावा अब बात की जाए इस कार की ग्राउंड क्लियरेंस की, तो इसमें आपको 185 mm की ग्राउंड क्लियरेंस मिलती है, जो कि पंच से थोड़ी कम है, बट 185 भी डिसेंट है। बात करें कार के टायर प्रोफाइल की, तो इसमें आपको 15 इंच के टायर मिलते हैं, और अगर इसकी प्रोफाइल की बात करूं तो मैं तो इसमें आपको 175 बाई 65 आर 15 इंच की टायर प्रोफाइल मिलती है, जो थोड़ा सा डिसअपॉइंटिंग है। इसमें कंपनी को एटलीस्ट 16 इंच देना चाहिए था, जो मुझे ऐसा लगता है। इसके अलावा जो डायमंड कट अलॉय व्हील है उसका डिजाइन काफी अच्छा लग रहा है। साथ ही साथ बात करूं जो एक क्लाइडिंग दी गई है जो पूरे एंड तक जाती है, कार को प्रॉपर एसयूवी लुक दे रहा है, जो कि कार में काफी ज्यादा सूट कर रही है। बात की जाए इंडिकेटर की, तो इसकी प्लेसमेंट आपको ओआरवीएम में देखने को मिल जाएगी, और ओआरवीएम आपको इसमें ब्लैक कलर में मिलेंगे बिकॉज ये इसका खाकी ड्यूल टोन वेरिएंट है तो इसमें आपको ब्लैक ग्लॉसी ब्लैक कलर में आपको ओआरवीएम देखने को मिलेंगे इस वेरिएंट में। एंड बाकी वेरिएंट्स में आपको नॉर्मल बॉडी कलर ओआरवीएम ही देखने को मिलते हैं। बात की जाए इस कार में आपको ड्राइवर साइड रिक्वेस्ट सेंसर देखने को मिल जाएगा, प्लस बॉडी कलर में आपको डोर हैंडल देखने को मिलेंगे। ओवरऑल कार साइड प्रोफाइल से कुछ इस तरीके से देखने को लगती है। एंड इस वेरिएंट में आपको रूफ रेल्स भी देखने को जरूर मिलेंगे इस कार में। एंड जो ये रूफ रेल्स दिए गए हैं ये फंक्शनल रूफ रेल्स हैं एंड कहीं ना कहीं ये रूफ रेल कार को और थोड़ा ज्यादा टॉल बॉय लुक दे रहे हैं। अब चलते हैं कार के रेयर में एंड देखते हैं कार रेयर से कैसी लगती है। तो गाइस ये है कार का रेयर प्रोफाइल एंड मुझे कमेंट में लिख के बताइए कि आपको ये कार रेयर से कैसे देखने में लग रही है। बात की जाए रेयर की तो यहाँ पे आपको दो रिक्वेस्ट सेंसर देखने को मिलेंगे। इसके साथ साथ नीचे जो स्किल प्लेट दी गई है कार को काफी बोल्ड लुक दे रही है रेयर से भी। साथ में सेंटर में ही आपको Hyundai की बैजिंग पर प्लस पैरामेट्रिक डिजाइन में आपको ग्रिल देखने को मिल जाएगी फिर से। एंड यहाँ पे नीचे दी गई है आपको exter की बैजिंग, यहाँ पे दो रिफ्लेक्टर दिए गए हैं आपको। इसके अलावा एच डिजाइन में ही आपको टेल लैम्प यूनिट भी दी गई है एंड ये जो एच डिजाइन लाइट सेटअप है ये काफी यूनिक है इस कार के लिए। इसके अलावा डिफॉगर आपको कार में देखने को मिल जाएगा, रियर वाइपर आपको कार में देखने को मिल जाएगा, प्लस शार्क फिन एंटीना भी इस मॉडल में मिल जाता है एंड इस वेरिएंट में आपको रियर स्पॉइलर भी देखने को मिलेगा। सो गाइस ये रहा कार का रियर प्रोफाइल। आप मुझे आप कमेंट में बताओ कोई लग कैसा रहा है। सो गाइस अब चलते हैं कार के अंदर एंड देखते हैं कि इस कार का इंटीरियर कैसा है। तो सबसे पहले अगर गाइस मैं बात करूं कार के डोर्स की तो सिंगल कलर में इसका इंटीरियर दिया गया है एंड बात करूं ये सब पार्ट यहाँ पे हार्ड प्लास्टिक यूज किया गया है, प्लस यहाँ पे आपको सारे कंट्रोल्स मिल जाएंगे विंडोज के, ओआरवीएम के एंड, uh, यहाँ पे हल्के से ग्रे कलर में आपको डोर लॉक दिया गया है इसका। इसके अलावा इस कार का इंटीरियर कुछ इस तरीके से लगता है बाहर से। इस वेरिएंट में आपको हाइट एडजस्टेबल का फीचर देखने को मिल जाएगा। इसके साथ साथ यहाँ पे आपको इंजन स्टार्ट स्टॉप बटन देखने को मिलेगा। उसके अलावा headlight controller, rear viewer and traction control के बटन्स आपको यहाँ पे दिए गए हैं। अब चलते हैं कार के अंदर एंड अंदर से चेकआउट करते हैं कि इसका अंदर से इंटीरियर कैसा लगता है। ओके गाइस, तो फर्स्ट लुक में आपको इंटीरियर देख के किस कार की याद आ रही है? यस, इसमें जो इंटीरियर रखा गया है वो आई टेन जैसा ही है, सेम इंटीरियर यूज किया गया है जो आई टेन में आपको देखने को मिलता है। बात करूं कार में यूज हुई प्लास्टिक क्वालिटी की तो काफी अच्छी क्वालिटी में इंटीरियर यूज किया गया है, जो कि Hyundai यार जाना ही जाता है अपने, अपने क्वालिटी एंड अपने फिट एंड फिनिश के लिए। बात की जाए इस कार में मिलने वाले ग्लव बॉक्स की तो काफी डिसेंट स्पेस साइज में आपको ग्लव बॉक्स मिलता है, प्लस ऊपर भी आपको काफी स्टोरेज स्पेस मिल जाता है इस कार में। एंड uh, कार में आपको स्टीयरिंग डीकट नहीं मिलता, आपको सर्कुलर राउंड शेप में ही स्टीयरिंग मिलता है, जो कि आपको इसमें टिल्ट का ही ऑप्शन मिलता है इस वेरिएंट में। किसी, किसी भी वेरिएंट में आपको टेलीस्कोपिक का ऑप्शन नहीं मिलता। यहाँ पे मिल जाते हैं आपको इसके म्यूजिक के कंट्रोल और यहाँ पे आपको इसके क्रूज कंट्रोल दिए गए हैं। इसके अलावा 8 इंच का इंफोटेनमेंट सिस्टम आपको मिलता है ब्लू लिंक फीचर के साथ। इसके नीचे एसी वेंट की प्लेसिंग की गई है एंड इस वेरिएंट में आपको ऑटोमेटिक एसी देखने को मिलता है। एंड बहुत अच्छी चीज है यार कि इसमें कंपनी ने आपको एक टाइप सी पोर्ट दिया है, प्लस एक यूएसबी एंड प्लस 12 वाट का सॉकेट भी आपको यहाँ मिल जाएगा। एंड इस वेरिएंट पे आपको वायरलेस का ऑप्शन भी मिलता है गाइज। एंड इसके नीचे आपको मिल जाएंगी इसके फाइव गियर ट्रांसमिशन की प्लेसमेंट एंड इसके नीचे मिलेगी आपको इसके हैंड ब्रेक की प्लेसमेंट। एक आर्मरेस्ट की कमी लग रही है, अगर आर्मरेस्ट होता तो मजा आ जाता है इस कार में। इसके अलावा इस कार में आपको ऑटो डिमिंग आईआरवीएम देखने को मिल जाता है, जो कि इसके सेगमेंट की और कारों में नहीं मिलता। यहाँ पे आपको मिल जाएगा डैश कैम, जो कि आपको सिर्फ एसएक्स ऑप्शनल कनेक्ट वाले वेरिएंट में ही मिलेगा। इसके अलावा ड्राइवर साइड कोई आपको वैनिटी देखने को नहीं मिलती, बट आपको को पैसेंजर साइड एक वैनिटी जरूर दी गई है, काफी बड़े साइज में है वो भी। एंड यहाँ पे लाइट की प्लेसमेंट है, अभी बैटरी डाउन है इसलिए लाइट नहीं दिखा पाऊंगा। माइक की प्लेसमेंट यहाँ है। सनरूफ काफी अच्छे साइज में दिया हुआ है यार, अ, मेरे को तो लगा नहीं था इतना अच्छा दिया जाएगा, काफी अच्छे साइज में दिया हुआ है सनरूफ। एंड, एंड इसके अलावा अगर बात करूँ इस कार में मिलने वाले सीट कंफर्ट की, तो काफी अच्छी कुशनिंग है सीट में। एंड जो सबसे ज्यादा अच्छी चीज है वो है इस कार में मिलने वाला थाई सपोर्ट। थाई सपोर्ट बहुत अच्छा है यार इस कार की सीट्स में, काफी कंफर्टेबल सीट्स लग रही है मुझे इस कार की। विड्थ भी कार की सीट्स की काफी अच्छी है, थाई सपोर्ट भी काफी अच्छा है एंड कुशनिंग भी काफी अच्छी है इन सीट्स की। बट फ्रंट के ये फिक्स हेडरेस्ट मुझे अच्छे नहीं लगे। अब चलते हैं कार के रियर में एंड देखते हैं कि रियर सीट्स में कितना कंफर्ट है इस कार की। तो गाइस आ गए हम रियर में एंड रियर सीट्स का भी कंफर्ट काफी अच्छा है। एंड जो सबसे ज्यादा बेस्ट पार्ट मुझे लग रही है वो लग रही है इस कार का थाई सपोर्ट। बहुत अच्छा थाई सपोर्ट है, प्लस लेग रूम भी काफी अच्छा है कार में। एंड बात करूं रिक्लाइन एंगल की, तो रिक्लाइन एंगल भी काफी अच्छा लग रहा है, प्लस एडजस्टेबल हेडरेस्ट इन्होंने बैक पे दे रखे हैं, वो अच्छी चीज है। आर्मरेस्ट इन्होंने रियर में भी प्रोवाइड नहीं किया है, बट ओवरऑल रियर सीट का कंफर्ट भी अच्छा है। प्लस रियर एसी इन्होंने पीछे दे रखा है, जो कि इस सेगमेंट में और किसी कार में आपको देखने को नहीं मिलेगा। प्लस फ्लोर में ऐसा कोई बड़ा हम्प नहीं है, जो कि एक अच्छी चीज है। बट uh, इस कार में आपको वेट कम होने की वजह से शोल्डर रूम की थोड़ी प्रॉब्लम आ सकती है। हेडरूम काफी अच्छा है कार में, अच्छा खासा हेडरूम इस कार में आपको देखने को मिलेगा। एंड व्हील बेस अच्छा होने की वजह से रियर सीट कंफर्ट भी आपको बहुत अच्छा मिल रहा है इस कार में। बात की जाए एक रीडिंग लैम्प आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। तो चलते हैं कार के बाहर और बाकी सारी बातें मैं आपसे बाहर जाके करता हूँ। ओके गाइस, तो मैं आपको बूट स्पेस बताना भूल गया था इस कार में। इस कार में आपको 391 लीटर का बूट स्पेस मिलता है, जो कि कंपटीशन से ज्यादा है। एंड जो इसमें आपको स्पेयर टायर मिलता है वो आपको 14 इंच का मिलता है, जो कि मुझे लगता है पर्सनली थोड़ा कम है। बात की जाए इस वेरिएंट की, SX optional connect dual tone manual transmission, ये कॉस्ट करता है आपको 9.42 लाख एक्स शोरूम। ये कार आपको सीएनजी प्लस पेट्रोल दोनों फ्यूल ट्रांसमिशन के साथ आती है। तो अगर आपको माइलेज ओरिएंटेड कार चाहिए तो आप सीएनजी वेरिएंट की तरफ जा सकते हो। 27 KMPL की ARI mileage company claim कर रही है, तो एक बहुत अच्छा ऑप्शन होने वाला है आप लोगों के लिए। अगर आपको कोई भी इंफॉर्मेशन लेनी है इस कार के बारे में तो मैं डिस्क्रिप्शन में कॉन्टैक्ट पर्सन की डिटेल्स डाल दूंगा, आप शोरूम से कॉन्टैक्ट कर सकते हैं और इस कार के बारे में सारी डिटेल्स ले सकते हैं। तो गाइस इस वीडियो में इतना ही, मैं मिलता हूं आपसे नेक्स्ट वीडियो में।